नमस्कार। इस वीडियो में हम देवी लक्ष्मी के सातवें रूप विजय लक्ष्मी के बारे में विस्तार में चर्चा करेंगे और कैसे इनका बहुत गहरे से vastu और jyotish से संबंध है, इस बारे में भी बात करेंगे। तो vijay lakshmi या jai lakshmi जीत देने वाली देवी हैं, न केवल लड़ाई में बल्कि सफलता के रास्ते में आने वाली सभी बाधाओं पर विजय प्राप्त करने में भी। विजय लक्ष्मी को अष्टभुजा, आठ भुजाओं वाली देवी के रूप में दिखाया जाता है। आठ भुजाएं यानी बहुत ही ज़्यादा सक्रिय, बहुत ही ज़्यादा कर्मठ। लाल वस्त्र पहने हुए हैं वो। लाल रंग सूर्य से और मंगल से भी गवर्न होता है। उनके हाथों में चक्र, शंख, तलवार, ढाल, कमल और पाश यानी फंदा, जो यम के हाथ में भी होता है, वो है। और उनके अन्य दो हाथ अभय मुद्रा और वरद मुद्रा में है। विजय लक्ष्मी साहस, अध्यवसाय यानी दृढ़ता, स्टेडफास्टनेस, आत्मविश्वास, निडरता और जीत रूपी धन का प्रतीक हैं। यह धन हमारे चरित्र को मजबूत करता है और हमें अपने जीवन पथ पर सफलतापूर्वक बढ़ाए रहता है, अग्रसर करता है। देवी लक्ष्मी का विजय लक्ष्मी वाला स्वरूप हमारी भौतिक आय यानी धन दौलत की कमाई से हटकर हमारी उपलब्धियां, हमारे पुरस्कारों का प्रतिनिधित्व करता है, जो कि धन से कहीं बढ़कर हैं। मान लो कोई खोज की किसी ने, कोई कालजयी रचना रची, कोई धुन बनाई, कोई मूवी बनाई, कोई पेंटिंग बनाई है, कोई मूर्ति शिल्प बनाया है, vastu अनुसार कोई सुंदर भवन बनाया है, तो वो धन लक्ष्मी से बहुत ज़्यादा बढ़कर है। लोगों को रिकग्निशन चाहिए, ऑनरेरी पोजीशन चाहिए। जिस तरह भारत रत्न है या नोबेल पुरस्कार है, जिसको मिला उसका नाम ज़्यादा है, उसका यश सम्मान ज़्यादा है, बजाय कि किसी ने करोड़ों कमा रखे हों। तो विजय लक्ष्मी का अर्थ है जीतने की भावना, लड़ने की, जूझने की भावना है, ये विजयी होने की भावना है। ये कहा जाता ना, perseverance matters much than intelligence. लगे रहो, लगे रहो, चरई वेती चरई वेती। तो धन हो, बेशक शौर्य हो, साहस हो, लेकिन केवल उतने से काम नहीं चलता। जब तक उसी फील्ड में लगे नहीं रहते, जब तक विजय नहीं मिल जाती, जब तक सफलता नहीं मिल जाती, हाथ धो के जब तक हम पीछे नहीं पड़ते किसी चीज़ के, तो वो किसी काम के नहीं है लॉन्ग रन में। तो विजय का मतलब है जीवन में हाथ में लिए सभी काम और जीवन के सभी पहलुओं में सफलता प्राप्त करना। हालांकि आप देखेंगे पहले जो छह लक्ष्मी अलग अलग रूप लक्ष्मी के, उनकी मैं चर्चा कर चुका हूँ। उनमें से एक या एक से ज़्यादा लक्ष्मी लोगों के पास होती है।
लेकिन उनमें हो सकता है विजय लक्ष्मी की कमी हो। किसी ने धन तो कमा लिया लेकिन वो दब्बू है और वो अल्टीमेटली सफल नहीं हो पाएगा। ये लोग किसी भी कार्य में सफल नहीं हो पाते क्योंकि परसीवरेंस नहीं है, अध्यवसाय नहीं है, उस दिशा में लगातार लगे रहने का सामर्थ्य नहीं है। तो विजय लक्ष्मी लोगों को उनके कामों में सफल बनाती है। इसको vastu में कैसे देखेंगे? एक ईशान से नैऋत्य में रेखा खींचिए तो उसका जो आग्नेय क्षेत्र है वहाँ से विजय लक्ष्मी देखी जाती है। या फिर पूर्व पश्चिम रेखा खींचेंगे तो दक्षिणी भाग से विजय लक्ष्मी का विचार किया जाता है। या फिर अगर नौ भाग कर दें हम किसी भी भूखंड के, किसी भी निर्मित स्थान के, तो उसमें पूर्वी भाग, आग्नेय भाग और दक्षिणी भाग, इनसे विजय लक्ष्मी देखी जाती है। जिनके घरों में ये भाग खुले होंगे वो जिस काम को हाथ में लेंगे उसको पूरा करेंगे। इन दिशाओं के दिग्पाल कौन है? इंद्र, जो देवताओं के राजा हैं। अग्नि, अग्नि की प्रशंसा में बहुत सी ऋचाएं मिलती है ऋग्वेद में और दूसरे वेदों में। अग्नि की प्रेजेंस के बिना हिंदुओं में विवाह नहीं संपन्न होता। और यम, जो कि यमपुरी के राजा हैं, सभी के कर्मों का मरने के बाद निर्धारण वही करते हैं। तो vastu में मैंने दिशाएं बताई आपको। और jyotish में विजय लक्ष्मी की तुलना सूर्य और मंगल ग्रह से की जा सकती है। जिनका सूर्य और मंगल ग्रह स्ट्रांग होगा वो विजय लक्ष्मी को प्राप्त करेंगे। मैं यहाँ दो होरोस्कोप ले रहा हूँ केवल। एक भगवान राम की कुंडली देखिए, सूर्य दिग्बली है, उच्च के हैं, दशम भाव में ख्याति योग, और मंगल रुचक महापुरुष योग बना रहे हैं सप्तम भाव में। कहाँ अयोध्यापुरी, कहाँ श्रीलंका, वहाँ जाकर कोई संसाधन नहीं था उनके पास, वहाँ जाकर उन्होंने चढ़ाई की, रावण को मार के अपना काम पूर्ण करके लौटे, विजय प्राप्त की अल्टीमेटली। और दूसरी तरफ हम लेते हैं वीर सावरकर की कुंडली। वीर सावरकर की कुंडली में मंगल कोई रुचक महापुरुष योग नहीं बना रहा, लेकिन चंद्रमा से तीसरे में है, पहली राशि में, कोई रुचक महापुरुष योग नहीं है। और सूर्य वो छठे भाव में है, शत्रु राशि में, शुक्र की राशि में, और शनि के साथ है, शत्रु दूसरा बैठा है उनके साथ में, तो सूर्य भी बली नहीं है। तो वीर वो थे, लेकिन जो अखंड भारत का सपना था उनका, जो विजयश्री चाहते थे वो वो नहीं मिल पाई, और उनके जीवन के आखिरी क्षण, आखिरी साल गुमनामी में बीते। उन पर गांधी जी की हत्या का आरोप भी लगा, जिसमें वो एकदम मुक्त हो गए थे, लेकिन जो विजयश्री वो चाहते थे वो नहीं मिल पाई। धन्यवाद, आपको दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं।